तो पहले हम मलाई लेंगे मैंने एक हफ़ते की मलाई स्टोर की थी इसमें मैंने तीन टेबल स्पून दही डाला है और से रात बर फ्रीज करने के लिए रखती अदा और छे से साथ आइस क्यूब सबसे पहले हम मिक्शर के अंदर हमारी मलाई डालेंगे अब इसमें आइस क्यूब डाले और एक ग्लास पानी हम दस मिनिट के लिए इसे चलाएंगे जबते कि हमारा मक्खना निकल जाए देशते कि आप देख सकते हैं मक्खना हमारा अची तरीकिस निकल चुका है अब हम इसे बतन में निकाल लेंगे आप चाहिए तो दस दिन की ये फिर पंदरा दिन के लिए भी मलाई को स्टोर कर सकते हैं मैंने एक हफ़ते की मलाई में ये इतना मक्खना निकला है आप चाहिए चम्चे से ये हाथों से निवा निकाल लें जिसके आप देख सकते हैं हमारा मक्खन अची तरीकिस त्यार हो चुगा आप चाहिए तो इसे ऐसे भी उस कर सकते हैं और नहीं तो इसे एक गी बनाकर भी उस कर सकते हैं आप जो हमने आपको कोई चाहज दिख रही हम इसे चलाना होगा ये बनाने के लिए तो हम इसे सबसे पहले गैस पर दस मिनिट के लिए हाई फ्लेम पर इसे बखाना है जबते कि बोईल ना हो जाए उफान ना आजा इसके अंदर हम इसे थोड़ी दे के लिए स्टर करेंगे लगाता है जिससे कि ये उफान का के बाहर ना आए तो आप इसे एक दो मिनिट के लिए लगाता स्टर करते रहे हमें घी से चाच को अलग करना है दस मिनिट बार हमारा गी कुछ ऐसा लगीगा अब हम इसे पाच मिनिट के लिए और हाई फ्रीम बर पगाएंगे इसे लगता स्टर करेंगे इसके अब देख सकते हैं चाच अलग हो चुकी है अब बरतर में अब हम इसे फ्लीम को बंद करेंगे इस हैब देख सकते हैं हमारा गी एकड़न त्यार है घर में बनावा बहुत ही ziemlich बहुत एजी को छाए अगर आपको आप को अम्हारे वीडियो चंवा तुह ए तौह पैटल कॉ तौह आपको हमारे विडियो Wow को का लगा